हेलो फ्रेंट्स आज को और सोप में हमें स्मार्ट सेल्फ चार्जिंग एलेक्टिक कार बनाएंगे इस कार को मैंने स्मार्ट इसलिए बोला क्यों कि इसके सामने ज़दी कोई ओबस्ट का लाएगा ति यह आटोमेटिक रुख जाएगा इस कार को बनाने के लिए हम गियर मोटर का यूज करेंगी आप चार गियर मोटर का यूज कर सकते हो या फिर दो गियर मोटर का यूज कर सकते हो चार वील के लिए चार मोटर का यूज कर सकते हो या फिर दो मोटर लगा के दो वील को आप वह से ही लगा देना और इस motor को हम car को move करने के लिए यूज़ करेंगे और battery को charge करने के लिए यूज़ करेंगे और यह है relay इसकी मदद से हम एक circuit को disconnect करके दुसरे circuit को connect कर सकते हैं automatic और फिर इस car को बनाने के लिए हमें एक जरूत होगा IR sensor का इस IR sensor को हम use करेंगे इस car को बनाने के लिए इस IR sensor की मदद से हम इसके सामने यह कोई ओवेस्टेक लएगा तो उससे यह sense कर लएगा detect कर लएगा और car को रुक देगा उसके बाद हमें लेना होगा कुछ battery जिसकी power supply सी है car move करेगा इस car को बनाने के लिए जो main main component लगेगा वो है gear motor, relay, IR sensor और battery तो इस car को बनाने से पहले हमें इसके हर एक component के बारे में हर एक function के बारे में जानना होगा कि यह IR sensor कैसे work करता है relay कैसे work करता है और gear motor की मदद से हम इसके battery को किस तरका से charge करेंगे तो यदि एक ही video में आपको सारा चीज बता होगा तो यह video बहुत ही लंबा हो जाएगा इसलिए हम सारा चीज पर एक separate separate video बना देंगे आज आपको यह video मिल रहा है कल आपको IR sensor के बारे में मिल जाएगा परसो आपको relay के बारे मिल जाएगा और हेलो फ्रेंट्स जदी आपको यह video फ़संद आता है ते वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे ही टेक्निकली वीडियो को देखने के लिए पहमारे चैनल को सस्क्राइब परसकते हो धन्यवाद